नमस्कार, पेप्टेक टाइम मध्य प्रदेश समाचार देख रहे हैं आप और मैं हूँ अंकुर यादव। आने वाली 30 तारीख को सागर जोन के अंतर्गत निवाड़ी जिले की पृथ्वीपुर विधानसभा सीट पर उपचुनाव होने जा रहे हैं। इसके अलावा सागर जोन के और कई ज़िले हैं जहां पर पुलिस की गतिविधियां कुछ दिनों में बढ़ने वाली हैं, सक्रिय होने वाली हैं। इन तमाम मुद्दों पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ सागर जोन के आईजी अनिल शर्मा जी हैं। उन पर छह ज़िलों के पुलिस महकमे की जिम्मेदारी है और ऐसे में जब त्यौहार भी चल रहे हैं, चुनाव भी चल रहे हैं, तब पुलिस के क्या स्टेप्स रहेंगे, इन तमाम मुद्दों पर आज हम उनसे बात करेंगे। सर, बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद अंकुर जी।
सर, पहला सवाल तो यही कि बहुत आने वाले दिनों में बहुत गतिविधियां होने वाली हैं। आपके जोन के अंतर्गत पृथ्वीपुर में चुनाव तीस तारीख को होने वाले हैं। एक संवेदनशील विधानसभा सीट है जहां पहले चुनावों के दौरान हिंसक वारदातें सामने आती रही हैं। ऐसे में पुलिस की क्या तैयारी?
जहाँ तक पृथ्वीपुर विधानसभा चुनाव की बात है, पुलिस पूरी तरीके से मुस्तैद है। पृथ्वीपुर जो विधानसभा है वो निवाड़ी ज़िले में और टीकमगढ़ ज़िले दोनों ही ज़िले में ये विधानसभा आती है और हमारे दोनों ही ज़िले की जो पुलिस है वो इस विधानसभा को चुनाव को संपन्न कराने के लिए पूरी मुस्तैदी के साथ जुटी हुई है और हम लोग निष्पक्ष शांतिपूर्ण इसमें चुनाव कराएंगे।
सर, आजकल देखा ये जा रहा है कि सोशल मीडिया एक बहुत बड़ा टूल बन गया है कई मामलों में उत्तेजना फैलाने के लिए। पिछले दिनों सागर ज़िले में भी देखा गया कि वर्ग संघर्ष की स्थिति निर्मित होने वाली थी। Chhatarpur ज़िले में भी एक इंसिडेंट ऐसा हुआ जब वर्ग संघर्ष की स्थितियां शुरू होने वाली थी, लेकिन पुलिस ने और प्रशासन ने मिलकर एंड टाइम पर उन पर काबू पाया। एक वक्त ऐसा था जब ये कहा जा रहा था कि हम हर ज़िले में डिजिटल लैब बना रहे हैं ताकि सोशल मीडिया पर नज़र रखी जाए। इस पर क्या आगे हुआ है सर?
देखिए, इस पर काम चल रहा है डिजिटल लैब बनाने पर, लेकिन साथ में जो अभी वर्तमान में जो घटनाएं जिनका उल्लेख अभी आपने किया, उन सब घटनाओं के पीछे कुछ ऐसे तत्व थे जिन्होंने इस घटना को बढ़ा चढ़ा करके और समाज में वर्ग संघर्ष पैदा करने की कोशिश की, लेकिन समाज ने हमारे साथ पूरा सहयोग किया और पुलिस प्रशासन के समय रहते हस्तक्षेप से और उनकी जो कार्रवाइयाँ हैं उनसे हम लोगों ने इस पर काबू पाया और वर्तमान में ये अब आज कोई समस्या नहीं है। घटनाएं हैं जिनके कारण इन तत्वों को ये मौका मिला इस प्रकार की चीज़ें करने के लिए, जिनको पुलिस ने समय रहते संभाल लिया।
सर, पृथ्वीपुर में चुनाव होने वाले हैं, कल ही वहां दो किसानों की हत्या के वारदात सामने आई है। इसके अलावा हो सकता है आने वाले दिनों में चुनावी हिंसक वारदातें भी हों। इसके लिए क्या अतिरिक्त फोर्स मंगाया जा रहा है, वहां पर सुरक्षा के और इंतजाम बढ़ाए जा रहे हैं?
फोर्स हमारे पास है और समय पर हम लोग जब जब वहाँ पर वीआईपी विजिट्स होती हैं या चुनाव से संबंधित जो भी चुनाव आयोग के निर्देश हैं चुनाव को शांतिपूर्वक संपन्न कराने के लिए, तो हमारे पास फोर्सेस का मूवमेंट तो रहता ही रहता है और जो अपराध होते हैं उन अपराधों को भी हम सरगर्मी से तलाश करके आरोपियों की गिरफ्तारी सुनिश्चित करते हैं। अभी दो जो व्यक्तियों की हत्या हुई है पृथ्वीपुर थाना क्षेत्र में, उन उसमें भी हमने मुख्य संदेहियों को चिन्हित कर लिया है और पूछताछ करने के उपरांत शीघ्र ही इस घटना का भी खुलासा हम कर देंगे।
सर, बहुत सारे अपराधों की प्रवृत्ति अब बदल गई है और हालाँकि समय के साथ पुलिस हाईटेक हो रही है, लेकिन अभी भी कई ऐसे अपराध हैं अब जो डिजिटल प्लेटफॉर्म पर शुरू हो गए हैं। मसलन सतना पुलिस ने कल ही एक आईपीएल के बड़े रैकेट को पकड़ा है, उसमें chhatarpur के भी दो बड़े युवक बदमाश पकड़े गए हैं जो chhatarpur से भी आईपीएल के सट्टे को ऑपरेट कर रहे थे। आने वाले दिनों में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी शुरू होने जा रहा है, तो इस क्रिकेट के सट्टे पर लगाम कसने के लिए क्या पुलिस अलग से कर रही है प्रयास?
अब देखिए, पुलिस के पास जो अपने संसाधन हैं उन संसाधनों को अन्य अपराधों के साथ चलते चलते इन अपराधों पर भी अंकुश लगाने के लिए पूरे प्रयास हम लोग करते हैं। उन जगहों को भी हम तलाशते हैं जहाँ से इस प्रकार के क्रिकेट के सट्टे या अन्य जो डिजिटल ऑफेंसेस होते हैं उनको करते हैं। हम लोग साइबर सेल के माध्यम से भी इस प्रकार के अपराधों का खुलासा करते हैं, पकड़ते हैं और कोशिश करते हैं कि ऐसे लोग जो आजकल चूँकि दूर बैठ कर के भी ये लिंक्स के माध्यम से इस प्रकार के अपराधों को अंजाम देते हैं, तो हमारी टीमें लगातार सक्रिय रहती हैं और हम कोशिश करते हैं कि इनको हम पकड़ें और इनका प्रिवेंशन करें।
सर, पिछले दिनों आपके निर्देशन में पूरे संभाग में गुंडा अभियान चलता रहा, लेकिन कुछ दिनों के बाद वो अभियान ठंडा पड़ गया। मसलन chhatarpur में ही 60 से ज़्यादा अपराधी चिन्हित थे और 5-7 के विरुद्ध कार्रवाई होने के बाद वो अभियान बंद कर दिया गया। क्या कुछ दिनों का ब्रेक लिया है, आने वाले दिनों में फिर शुरू होगा?
नहीं नहीं, अपराधों गुंडा अभियान में कभी ब्रेक नहीं रहता है। गुंडों के खिलाफ तो हम हमेशा से सख्त कार्रवाई करने के पक्षधर हैं और हमारे सभी ज़िलों में गुंडाओं के खिलाफ लगातार कार्रवाई चल रही है। बीच में जो हमारे त्यौहार आए उन त्योहारों में भी हमने गुंडा अभियान जारी रखा। हो सकता है कि वो सार्वजनिक रूप से उतना दिखा ना हो, लेकिन गुंडों पर नियंत्रण करने के कारण ही हम लोग जो है अच्छे तरह से शांतिपूर्वक त्यौहार संपन्न करा पाए। मैं अपने जोन के सभी पुलिस अधीक्षकों को और उनके पूरी टीम को इस बारे में बधाई देना चाहता हूँ कि हमारे जितने भी अभी नवदुर्गा का त्यौहार हुआ, मिलादुन्नबी का त्यौहार हुआ, इससे पहले जो दशहरे का त्यौहार हुआ, ये सारे के सारे त्यौहार पुलिस की सजगता के कारण और पुलिस की कड़ी मेहनत के कारण शांतिपूर्ण रूप से संपन्न हुए।
सर, एक विषय मैं आपके संज्ञान में ज़रूर लाना चाहता हूँ, जो सीएम हेल्पलाइन की शिकायतें होती हैं उसने काफ़ी जिम्मेदार बना दिया है पुलिस को भी अन्य विभागों की तरह, लेकिन देखा ये गया है पिछले कुछ दिनों में ऐसे मामले सामने आए हैं कि सीएम हेल्पलाइन में की गई शिकायतों पर खात्मा लगवाने के लिए कई बार थाना प्रभारी आवेदकों पर दबाव बनाते हैं। chhatarpur में ऐसे दो मामले सामने आए हैं, तो ऐसे थाना प्रभारियों को क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, कई बार सीएम हेल्पलाइन में कुछ ऐसी शिकायतें भी आ जाती हैं जिनको कि शिकायतकर्ता के तौर पे वो मानते होंगे कि शिकायतें जायज़ हैं जो उन्होंने की हुई हैं, लेकिन उनका और कोई कानूनी हल नहीं हो सकता है जो कि थाना प्रभारियों के द्वारा संभव हो। तो ऐसी स्थिति में चूंकि वो अगर शिकायत बंद नहीं करते हैं तो थाना प्रभारी कभी उनसे संपर्क ज़रूर कर सकते होंगे कि भाई अब इसमें हम कोई और वैधानिक कार्रवाई करने की स्थिति में नहीं है, तो आप कृपया संतुष्टि पूर्वक इस शिकायत को बंद कर दें। और एक तरफ वो शिकायत आवेदक जो है वो बंद नहीं करते हैं क्योंकि उनका हल नहीं निकलता है या वो संतुष्ट नहीं हो पाते हैं, तो ऐसा कहीं कुछ बात उत्पन्न होती है जिसको कि बाद में हल कर लिया जाता है और उनकी शिकायत संतुष्टिपूर्ण या तो वो बंद कर देते हैं और या उसमें यदि कुछ संभव नहीं है तो फिर हायर लेवल पर उसको फोर्सली क्लोज कर देते हैं या आंशिक क्लोज कर देते हैं।
सर, एक आखिरी सवाल, पिछले दिनों मुरैना में जहरीली शराब से मौत के मामले सामने आए, इंदौर में भी कुछ घटनाएं घटी, तब पुलिस सक्रिय हुई थी और chhatarpur में भी और पूरे सागर जोन में ऐसी कार्रवाइयाँ हुई थी, लेकिन वो मामला ठंडा पड़ते ही फिर से अवैध शराब की बिक्री गांव-गांव में शुरू हो गई। इसको लेकर क्या कोई मूवमेंट शुरू होने जा रहा है या आप करेंगे?
देखिए, अवैध शराब और जहरीली शराब दोनों में अंतर है। अवैध शराब वो हो सकती है जो हमारे वैधानिक जो ठेके एक्साइज विभाग के द्वारा उठाए जाते हैं, उनके अतिरिक्त जो शराब ब्लैक मार्केटिंग के द्वारा इधर से उधर बेची जाती है, ये अवैध शराब हो गई। और जहरीली शराब वो होती है जो गलत तरीके से निर्मित करके उसको कच्चे तौर पे बनाते हैं, उसमें कुछ यूरिया मिला दिया, महुआ मिला दिया, और वो कुछ उनके रेशो बिगड़ने से जब वो जहरीली हो जाती है तो उसका सेवन करने से भी कुछ घटनाएँ हो जाती हैं। और पास में हमारे यहाँ चूँकि आपके chhatarpur में और दूसरे बुंदेलखंड के इस संभाग में उत्तर प्रदेश का बहुत बॉर्डर लगा हुआ है, तो वहाँ भी शराब का आदान प्रदान हमारे बॉर्डर्स के गाँव वाँव में हो जाता है। लेकिन मीडिया के माध्यम से और दूसरे स्रोतों से भी हम लोगों को पता लग जाता है कि अगर कोई शराब वहाँ से आ रही है या इस तरह की कोई अवैध शराब की बिक्री हो रही है तो हम लोग उस पर सख्त कार्रवाई करते हैं, उनकी जब्तियाँ करते हैं। और मेरे द्वारा भी लगातार अपने पूरे स्टाफ को ये स्पष्ट निर्देश हैं कि इस तरह की अवैध शराब पे जीरो टॉलरेंस रखा जाए, जहरीली शराब जैसा कोई प्रकरण सूचना मिलती है तो उस पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए।
बहुत शुक्रिया सर। तो गुंडों के विरुद्ध चलने वाला अभियान खत्म नहीं हुआ है, ना उस पर कोई ब्रेक है, वो लगातार चल रहा है और आगे आने वाले दिनों में और तेज़ी से बढ़ सकता है। आईजी अनिल शर्मा हमारे साथ थे तमाम मुद्दों पर चर्चा के लिए। इस इंटरव्यू में इतना ही। नमस्कार।